Hey guys, this is Vinit here, welcome to my channel. So, आप में से काफी लोगों ने मुझे arithmetic के बारे में पूछा. तो अभी जो भी नए जॉइन किये हैं मेरे channel पे. तो आप सब में से काफी को arithmetic में क्या, कैसे क्या करना चाहिए, सब में ही doubt है. तो इसलिए मैं ये video लेके आया हूँ. I hope इस video के बाद आपके जो भी doubts है वो clear हो जाएंगे. और जो बाकी रहेंगे वो तो मैं definitely answer कर दूँगा, आप comments में पूछ लिजीगा. So, देखिए, इस video में क्या discuss करेंगे हैं, important topics क्या है, किस-किस में से question पूछा जाता है, order क्या होना चाहिए practice करने का, वो मैं सब बताऊंगा, आपको expected number of questions, जो questions पूछे जाते हैं, मैंने सब देखे हैं, मैंने इतने exam दिया जैसे कि आपने देखा होगा, तो हर एक topic से कितने question आते हैं, expected कितने हैं, मैं आपको बताऊंगा, और आपको focus क्यों करना चाहिए arithmetic में, वो बताऊंगा, और जो most important topic है, important topic तो देखो, सब में से कुछ ना कुछ आता है, बट most important क्या है, जो आपको करना ही है, वो बताऊंगा मैं, और sources का उने चाहिए practice के लिए, जिनको समझ में नहीं आ रहा है, कहां से start करे, कौन से topic से start करे, यह सब इस video से आपका clear हो जाएगा, तो देखे, अब most important में, मैंने पहले percentage दिया है, और second ratio and proportion को दिया है, तो आप बोलेंगे, यह percentage और ratio and proportion कैसे most important हुआ, तो इसमें से मैं आपको पहले बता देता हूँ, यही order में आप start कीजिए, अगर आपने start नहीं किया है, और ratio से, तो मैं आपको बता देता हूँ, तीन से चार question तो समझो, arithmetic में ही आता है, but percentage और ratio अगर आपने अच्छे से कर लिया है, तो आपका जो speed maths का portion है, speed maths वो आपका अच्छे से हो जाएगा, क्या है, उसमें ratio ही use होता है, percentage ही use होता है, बाकी calculations है, आपका DIs अच्छे से हो जाएगा, जो pre में पूछा जाता है, DIs में क्या पूछा जाता है, mostly ratio, percentage और ratio ही तो होता है, कौन less than कितना है, more than कितना percentage है, क्या ratio पूछ लेते हैं, तो आप समझ रहे हैं, ये topic का weightage कैसा है, और क्यों ये topic important है, क्योंकि अगर ये दोनों आपने कर लिया अच्छे से, आपको बहुत अच्छे से करना है, ये दोनों अगर आपने कर लिया है, तो फिर बाकी जितने ये chapters है, averages, partnership, averages में भी आप यूजज़ कर सकते हो, partnership, average में एक normal formula या तो वो यूज़ करो, partnership में आप ratio use कर सकते हो ages में आप ratio use कर सकते हो mixture allegation में ratio से कर लो profit loss and discount भी percentage और ratio से हो जाता है यही लगता है यह base है यह आपको करना ही है इसके बाद ही आगे जाना है यह अच्छे से करना है 2-4 questions तो आते ही है साथ ही साथ यह हर chapter में use होता है ठीक है short cuts है short tricks है या short cuts है वो percentage और ratio से ही होता है हर arithmetic के chapter में तो आपको यह अच्छे से करना है अब practice कैसे करना है मैं आपको वो भी बताता हूँ देखिए practice के time मैं आपको जैसे कोई playlist दे रहा हूँ तो आप उस playlist से यह chapter पहले practice कीजिए try कीजिए 15-20 questions हर chapter का practice करना हर chapter के लिए 2 दिन लीजिए 2 days chapter practice करने के बाद एक 2 दिन आपका chapter practice हो गया तो आप formula आपको समझ में आ गया होगा कैसे use करना है questions देखके video देखके समझ में आ गएंगे आप एक topic wise test लगा लो ठीक है इसमें क्या होगा इसमें होगा कि सब नहीं बनेंगे हो सकता है नहीं बनते तो आपको लगेगा रहे क्या होता है बहुत बच्चे ही हो जाते हैं कि नहीं बन रहे थे मेरे से करने के बाद भी नहीं बन रहे तो नहीं बनेंगे क्योंकि आपने आपी बहुत practice नहीं किया है आपको क्या लगता है 15-20 question करने से हो जाएगा नहीं तो यह क्यों करना है यह आपको basic आपका clear हो जाए इसके लिए करना है समझ जाएं आप बता आप यह देखोगे topic और इस test जब आप दोगे every topic के लिए बोल रहा हूँ 2 दिन लो तो अगर 10 topic है तो 20 दिन लोगे आप ठीक है 15-20 question आप एक दिन में कर सकते हो तो आप एक दिन में भी कर सकते हो ठीक है मैंने 7-8 topic लिए थे और मैंने 15-16 दिन में किये थे ठीक है और यह ऐसा नहीं था कि यह करने के बाद ही हो गया था इससे पहले भी मैंने बहुत practice कहा था बट मेरे number नहीं बढ़ रहे थे यह करने के बाद मेरे number अचानक सिर्टिकली बढ़ने लगे ठीक है तो topic wise आप जब दो गए यह करने के बाद तो आप realize करोगी कि आपको approach समझ में आ रहा है ठीक है और आपके questions बनने लगे तो यह होगा बागी के आप solution देखो समझो solution से नहीं हो रहा है तो वापस आपको इधर ही जाना है फिर आप practice करो playlist से या videos देखके जो teacher आपको पसंद है उनका मैं तो playlist आपको दो दूँगा दे दूँगा वीडियो के link में ठीक है वीडियो के description में सो देखे यह हुआ इसके बाद आप averages करो partnership करो ages करो एक question आएगा partnership कभी एक question आएगा इसका भी एक question आएगा averages कभी-कभी दो पूछ देते हैं बड़ generally एक ही question आता है mixture allegation से एक या दो question आ सकता है ठीक है allegation देखो allegation आप जब करेंगे तो यह averages में भी use होता है ठीक है इससे बहुत easily solve हो जाता है तो आप देख लीजेगा teachers definitely आप जो मैं वीडियो दोंगा उसमें दिखा देंगे आपको profit loss and discount मैं next slide पर आपको जो दिखाऊंगा वो बहुत important है arithmetic के most of the questions उससे आते है ठीक है बट उससे पहले मैं आपको यह बता दे रहा हूं इसमें आप दो question मानके चल सकते हो ठीक है simple और compound interest से भी question मानके चल सकते हो compound interest में लोगों को problem आता है बट practice से यह भी आपको हो जाएगा formula एक ही है कुछ भी नहीं है simple का वही है PRT by 100 आर percentage में होता है ठीक है compound interest का भी कुछ और नहीं है amount equal to p plus i इसमें भी यह चलता है इसमें बस अलग है a equal to p one plus r percent raise to t ठीक है अब यह जो है यह most of the questions इसमें से आते हैं यह chapter से इसके लिए मैंने इसको दूसरे slide पे डाला ठीक है speed distance and time time and work अब इससे क्या होता है अगर आप speed distance and time कर लेते हैं तो आपका votes यह upstream downstream के question आपने देखे होंगे यह भी इसी से लेना देना है उसका तो आप जब speed distance and time करोगे जैसे मैंने order में बताया आप वैसे ही कीजे आप यह कर सकते हैं कि आपका ratio और percentage अगर एकदम अच्छे से हो गया है तो first second के बाद आप third यह वाला topic कीजे फूर्थ य time cover होगा सब question ratio से हो जाएंगे ठीक है ratio use करके mostly sub ठीक है बाकी तो formula आपका पता है speed equal to distance upon time वही है बाकी ratio से बन जाते है अब इससे आपका पता है speed inversely proportional at time से distance directly proportional है ठीक है ऐसे लिखते हैं हम तो वही होता है वैसे हम solve कर लेते हैं ratio में भी फिर s1 by s2 अगर लोगे आप with the t2 by t1 होगा अगर s1 is to s2 का ratio है दिया है आपको तो आपको t2 is to t1 का ratio मिलेगा ठीक है तो यह तो आप सीख जाओगे वीडियो से practice करोगे तब तो आपका speed distance time से boats हो जाएगा train के question हो जाएंगे train और man के question रहते हैं देखवेंगे अपने poles के ठीक है और जो भी ground stationary man यह सब के रहते हैं वो आपके इससे हो जाएंगे time and work से क्या होता है time and work efficiency वाले तो रहते ही है इसमें भी वही formula है जैसे इसका मैंने बता है ठीक है work equal to efficiency into time ठीक है तो यह करने से आपका pipes और systems हो जाएगा man days वाले questions हो जाएंगे जो आपने देखेंगे man woman child work कर रहे हैं तो यह इसी logic पर पूरा चलता है ठीक है तो बहुत important है मैं तो बोलूँगा इसमें से कम से कम 4-5 questions आते हैं यह मैं pre की बात कर रहा हूं ठीक है SBI clerk अभी आप देने वाले हो तो आपको इसमें यही सब पर focus करना है में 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 क्या होगा में में और ज्यादा questions पूर सकते हैं हो सकता एक डियाई दे दें केसलेट दे दें या उस पर data sufficiency की question दे ठीक है तो इसमें से 4-5 questions आता है mensuration से एक आद question आता है ठीक है probability PNC से भी एक आद question ही आता है pre में बट mains में generally आजकल क्या कर रहे हैं 4-5 questions आ जाता है इनका ठीक है तो आप mains में नहीं छोड़ सकते हैं और वो सकता है यह easy है ठीक है तो आप mains के लिए नहीं छोड़ सकते है pre के लिए आप definitely इसको फिर भी skip कर स तो I hope आपको समझ में आया होगा यह चीज अब बाकी क्या है arithmetic questions can be a savior क्यों क्योंकि बलक जो questions है mains में वो इसी में से पूछे जाते हैं ठीक है speed match जादा नहीं होता है mains में क्या रहेगा algebra वाले रहेंगे series के थोड़े रहेंगे वो भी tough रहते हैं बाकी क्या होता है quantity 1 quantity 2 case let's normal arithmetic question दे देंगे बड़े वाले ठीक है डी यह भी arithmetic based रहेगा जैसे कि आपने देखी लिया होगा इतने paper अभी mains के जो हुए है उसमें data sufficiency भी arithmetic based ही रहेगा ठीक है तो यह सब में arithmetic use होगा तो आप समझ सकते हो कितने questions पूछे जाते होएंगे mains में arithmetic का तो आपको anyhow जैसे मैंने बत प्रक्टिस करने बोला आपको पहले वीडियो देखने प्रक्टिस करने फिर आपको लगाने फिर आपको देखना है आपके कितने बन रहे हैं नहीं बन रहे तो वापर से back to basic back to square one वापर से वही कीजिए यह करते करते हैं आपका definitely within a month or two आपका अगर math normally आपका calculations calculation part अगर strong हो गया है तो आपका arithmetic हो जाएगा जैसे मैंने बताया उससे sources की बात करूँ तो देखो cons checklist है आशी शरौरा सर का उनके telegram channel पे आपको मिल जाता है ठीक है उनके channel पे मिल जाएगा आपको everyday का डालते हैं वो आशी शरौरा तो सर के channel पे मिल जाएगा उससे practice कर सकते हो भले आप 20 questions उनके रहते हैं 20 मत करो 10 questions करो बट करो ठीक है उससे फायदा होता है अगर आपको वीडियो से नहीं बनता तो PDF से बाकी मैं playlist आपको prelims और mains के जो है वो दे दूँगा ठीक है link description में डाल दूँगा so I hope आपको इस वीडियो से समझ में आया होगा क्या करना है कैसे करना है and क्यों आपको focus करना चाहिए arithmetic पे बहुत hard भी नहीं है आप कर सकते हो अभी क्या होता है SBI clerk का mains exam जो मैंने दिया था उसमें मैंने arithmetic के थोड़े questions solve किये थे ठीक है क्यों क्योंकि बाकी जो questions थे वो आपको कभी-कभी बचा लेता है definitely अगर आता है तो तो हमेशा ही बचाएगा बट नहीं भी अगर आपने बाकी सब आपको नहीं आ रहा है ठीक से तो आपको arithmetic definitely बचा लेगा तो आप ठीक से कीजिए math tough होते जा रहा है so I hope this video will clear your doubts and अगर आप मेरे चैनल पर first time आया है so do not forget to subscribe and stay tuned for more updates and strategies thank you and keep preparing all the best